एक छोटे से गाव में एक युवा नामक लड़के का जीवन था। उसका सपना था कि वह अपने गाव को उन्नति की ओर ले जाए। वह जानता था कि उसके गाव में शिक्षा की कमी थी, लोग गरीब थे और बेरोजगारी की समस्या भी थी। लड़का ने सोचा कि वह अकेले इसमें कुछ नहीं कर सकता। इसलिए उसने गाव के दूसरे युवाओं को भी जोडने का निर्णय किया। उसने गाव के छोटे मोटे सभी बच्चों को शिक्षा का माध्यम देने के लिए एक मुफ्त स्कूल शुरू किया। शुरुआत मे कठिनाईयां थी। लोगों ने उसकी पहल को ठुकरा दिया, कुछ लोग तो मजाग भी बनाते थे। लेकिन उस लड़के ने हार नहीं मानी। उसने गाव के अन्य युवाओं को अपने साथ मिलकर स्कूल चलाने में मदद की। समय बीथते हुए उसका प्रयास उसके चोटे मोटे बच्चे अब पढ़ाई के लिए उतसाहित हो रहे थे और उनके पैरेंट्स भी उन्हें समर्थन देने लगे थे। धीरे धीरे गाव में पढ़ाई की मान्यता बढ़ने लगी। लोगों की सोच में बदलाव आया और समुदाय में सामाजिक सुधार हुआ। इस सब के बीच वह लड़का एक मोटीवेशनल फिगर बन गया। एक दिन गाव के प्रमुख ने उसे सर्वसम्मति से स्वीकृती दी और उसे गाव की विकास योजनाओं का हेड बनाया। उस लड़के ने सिर्फ अपने सपने की परह की थी और उसने गाव को एक नई दि किया और नए सपनों की राह दिखाई।